खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक ही फैसले में सारे विवादों का एक तरह से हल कर दिया है। एक उन्होंने दो हिंदू पक्ष भी नहीं रहने दिए, एक ही पक्ष रखा ताकि बाद में कोई आपस में विवाद ना हो। दूसरा, चूंकि 67 एकड़ जमीन केंद्र सरकार ने अधिकृत कर रखी है, जिसमें से 42 एकड़ राम जन्मभूमि न्यास को भी देने की बात थी, तो ऐसे में केंद्र सरकार की दखल के बिना राम मंदिर के काम का काम का निर्माण नहीं हो सकता था। इसलिए केंद्र सरकार से ट्रस्ट बनाने के लिए, नियम कायदे बनाने के लिए, प्रबंधन काम करने की भी सारी चीजें सौंप दी हैं। मुस्लिम पक्ष चाहता था कि उनको वैकल्पिक जमीन की व्यवस्था हो, इसकी भी सरकार सुप्रीम कोर्ट ने पूरी की पूरी चीजें बता दी और वो भी ये कह दिया कि अयोध्या में ही मंदिर दी जानी, मस्जिद के लिए जगह दी जानी चाहिए और इसलिए स्पेसिफाई कर दिया है। तो कुल मिलाकर एक तो ये काम सुप्रीम कोर्ट ने किया है ताकि आगे के भी सारे विवादों का हल एक साथ कर दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे का जो मंदिरों और मस्जिदों को लेकर जो एक्ट है, पुरानी विवादित जमीनों को लेकर, उसके को भी धर्मनिरपेक्षता की एक मिसाल बताते हुए अपनी तरफ से सुप्रीम कोर्ट ने एक और नजीर भी पेश की है। लेकिन सबसे बड़ा आधार, सबसे बड़ा आधार जिसकी वजह से रामलला को सारी जमीन दी गई, वो बना अठारह सौ छप्पन सत्तावन तक हिंदू वहां पूजा करते थे, ये सुप्रीम कोर्ट ने माना। और ये भी माना कि तब तक मस्जिद में, babri masjid जो थी उसमें मुसलमान इबादत करते थे या नहीं करते थे, इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया। और ये माना कि उसके बाद रैलिंग जो बनाई गई उसमें चूंकि हिंदू, चूंकि हिंदू वहां करीब जाकर बात करते, पूजा करते थे, इसलिए गुंबद के नीचे राम जन्म स्थान था। हमारे साथ वकील है सुप्रीम कोर्ट के विवेक, आपको क्या लगता है विवेक जी की मुख्य आधार यही रहा?
जी बिल्कुल, मुख्य मेरे हिसाब से भी चार आधार रहे हैं। एक तो जो आपने बताया कि अठारह से पहले मुस्लिम पक्ष ये नहीं साबित कर पाया कि वो वहाँ पर नमाज पढ़ते थे, तो 1528 से उनका दावा था कि 1528 में ये babri masjid वहाँ पर बनी थी, लेकिन 1528 से 1856 तक वो वहाँ पर नमाज पढ़ते थे, इस तरह का कोई एविडेंस सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं आया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस तरह की कोई चीज़ प्रूव नहीं हुई है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्ट था वो था कि 1934 में मुस्लिम पक्ष ने वहाँ पर अपना कब्जा खो दिया था। तीसरा जो बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट जो जो मेरे ख्याल से सबसे मुख्य बात रही यहाँ पर कि दो तरह के अकाउंट्स, एक एएसआई की रिपोर्ट और दूसरा फिफ्टीन सेंचुरी के ट्रैवलर्स के अकाउंट, जो वहाँ पर निकलने वाले वहाँ से जो भी गुजरते थे, तो उनके जो अकाउंट्स हैं पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी के, वो एक बहुत भारी आ, आ, उसका रोल प्ले हुआ है कि इस चीज़ के, इस डिसीजन के पीछे। तो ये जो ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है,
आपको ये इसके आगे ये भी लगता है कि जो ट्रस्ट की बात और केंद्र सरकार के पाले में गेंद डालकर ये अच्छा काम किया, नहीं तो राम जन्मभूमि न्यास के हिस्से में अगर ये चीजें जाती तो उसमें किस तरह से बनता और 67 एकड़ केंद्र की जमीन कैसे किसी न्यास को दी जा सकती थी, इसलिए सरकार का एक ट्रस्ट ही क्या काम कर सकता है।
जी हाँ, मैं बिल्कुल मानता हूँ, क्योंकि नहीं तो जी हाँ, ये लड़ाई उन्नीस सौ जी हाँ, बिल्कुल सही, मैं मानता हूँ कि किसी भी पक्ष को उन्होंने।
ऐसा पक्षपात नहीं करा है मेरे हिसाब से सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के द्वारा।